नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है और उस सीरीज में काफी लेक्चर्स हो भी चुके हैं, जिसमें मैंने डिफरेंट डिफरेंट राशि वाले, डिफरेंट डिफरेंट लगन वाले लोगों के स्वभाव के विषय में आपको बताया है। तो वो चैप्टर तो खत्म हो गया है। अब उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर में स्टार्ट कर रहा हूँ भावों का वर्गीकरण और कुंडली में जो अलग अलग भाव होते हैं उनको, उनसे क्या क्या देखते हैं। तो अब जो वीडियोस कुछ बनेगी वो इसी विषय पे बनेगी कि कुंडली कैसे बनती है, कुंडली के भाव क्या क्या होते हैं, कुंडली से क्या क्या देखते हैं, इसी विषय पे सारी बनेगी। तो मैं ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए आपका प्रेजेंटेशन लगा लेता हूँ और उसको वीडियो को मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसमें ये हमने बनाया है भावों का वर्गीकरण के नाम से। आज का जो चैप्टर रहेगा वो रहेगा भावों का वर्गीकरण। और भावों का वर्गीकरण बहुत सिंपल है। इसमें आपको कौन कौन से भाव हैं, किस भाव से क्या देखते हैं, वो सब चीजें बताई जाएंगी। तो देखिए, अब मैं आपको सबसे पहले तो ये बताता हूं कि कुंडली आ, क्या होती है। कुंडली आप लोगों ने मेरे ख्याल से देखा होगा जरूर, आ, फिर भी मैं आपको दिखाता हूं कि कुछ इस तरह का चित्र होता है कुंडली का। मतलब एक लाइन इस तरह से आप ये स्क्वायर या रेक्टेंगल जो भी कुछ है ये बना लीजिए, स्क्वायर बना लीजिए। उसके बाद एक लाइन इस तरह से डालिए, दूसरी लाइन इस तरीके से डालिए, दूसरी और तीसरी, फिर इन एक लाइन इस तरह डालिए और फिर इन दोनों लाइनों को जो है इनको मिलाइए। तो इस तरह जो चीज बन के आती है वो कुंडली होती है। ये आपने देखी होगी, ये नॉर्थ इंडियन कुंडली होती है। इसके अलावा साउथ इंडियन कुंडली भी होती है, कुछ नॉर्थ ईस्ट में भी लगाई जाने वाली कुंडली होती है। लेकिन वो ठीक है, बात बात एक ही है, कुंडली का बनाने का तरीका अलग अलग होता है, पर ज्यादातर इसी कुंडली का निर्माण होता है हमारे नॉर्थ साइड में। तो हम लोग इसी कुंडली के बारे में पढ़ेंगे। वो साउथ की कुंडली किस तरह की बनी होती है वो मैं आपको वैसे दिखा दूंगा, लेकिन फलित पे उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। फलित सेम है, चाहे ये वाली कुंडली लगाएं चाहे आप वो वाली कुंडली लगाएं। तो ये कुंडली आप लोगों ने देखी होगी, अक्सर जब किसी बच्चा पैदा होता है तो पंडित लोग इसकी कुंडली ऐसे ऐसे करके बनाते हैं, तो ये कुंडली होती है। उस कुंडली में भाव होते हैं डिफरेंट। कैसे भाव होते हैं? इस कुंडली के अंदर बारह भाव होते हैं। बारह भाव कैसे? कि जैसे देखिए, पहला भाव आपका ये आ गया, जहां पे ये कर्सर घूम रहा है कंप्यूटर का, लैप, लैपटॉप का, ये पहला भाव है। इधर चलेंगे दूसरा भाव आ जाएगा, यानी हमको उल्टा चलना है। उल्टा मीन्स के एंटी क्लॉकवाइज। घड़ी तो हमारी ऐसे चलती है, यूं चलती है घड़ी तो हमारी, तो यूं ना चल के हमको घड़ी के विपरीत दिशा में चलना है। तो ये फर्स्ट भाव आ गया, ये सेकंड भाव आ गया, फिर उसके आगे चले तो थर्ड भाव आ गया, उसके आगे चले तो फोर्थ भाव आ गया, उससे आगे चले तो फिफ्थ, फिर सिक्स्थ, फिर सेवंथ, फिर eighth, ninth, tenth, eleventh and twelfth. तो इस तरीके से हमारे ये बारह भाव आ गए कुंडली के। इन भावों को आप ऐसे काउंट मत कीजिएगा कि एक भाव ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ऐसे काउंट मत कीजिए। इन भावों को आप काउंट कीजिए कि पहला भाव ये हो गया, दूसरा भाव ये हो गया, तीसरा भाव ये, चौथा ये, पांचवा ये, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां। तो एंटी क्लॉकवाइज इसकी काउंटिंग चलती है। तो भाव हमेशा फिक्स रहते हैं। देखिए यहाँ पर कोई भी नंबर लिखा हो, तीन नंबर लिखा हो या चार नंबर लिखा हो कुंडली में आपकी, या दो नंबर लिखा हो, फॉरगेट अबाउट दैट, उससे भूल जाइए, वो राशियों का नंबर है। जो लिखा होता है कुंडली में वो राशियों का नंबर होता है। राशि का नंबर मीन्स के मेष राशि है तो एक नंबर लिखा होगा, वृष राशि है तो दो नंबर लिखा होगा, मिथुन राशि है तो तीन नंबर लिखा होगा। लेकिन भाव हमेशा आपके यही फिक्स रहेंगे, भाव आपने हमेशा यही रखने हैं। ये हमेशा कुंडली में पहला भाव रखाएगा, चाहे यहाँ पे राशि कोई भी लिखी हो, चाहे यहाँ पे राशि तीन नंबर लिखी हो या चार नंबर लिखी हो, उससे आपका लेना देना नहीं है, लेकिन भाव नंबर एक ही रहेगा। जब भी आपसे कोई पूछे तो भाव एक कौन सा है तो आपको यही बताना है। जब भी पूछे आपसे कोई भाव दस कौन सा है तो आपको यही बताना है। जहां दस नंबर राशि लिखी है वो नहीं बोलना है, जहां पर भाव जो बनता है दस नंबर ये वाला, इसी भाव को बताना है कि भाव दसवां ये वाला है, राशि यहाँ पे कोई भी हो सकती है। तो राशि से कंफ्यूज इसको मत कीजिएगा। ये भाव के नंबर हैं, इसलिए रोमन वन टू थ्री में दिए हुए हैं। कुंडली के अंदर नहीं दिखाए होते ये, आपको अपना भी आइडिया लगाना होता है कि भाव चौथा कौन सा है, भाव पांचवा कौन सा है और भाव छठा कौन सा है। वहां पे सिर्फ राशियों के नंबर दिए होते हैं। ये हमारे भाव हो गए। अब ये भाव होते क्या हैं? देखिए, पहला भाव, पहला भाव होता है तन भाव। ये मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। पहला भाव होता है तन भाव। तन भाव यानी कि आदमी का शरीर। तो पहला भाव तन भाव हो गया। अब जब आदमी का शरीर है तो उसको धन भी चाहिए, तो दूसरा भाव जो होता है वो धन का भाव होता है। उससे धन देखते हैं इंसान का। डिटेल में क्या क्या देखते हैं इन भावों से वो मैं आपको आगे बताऊंगा जब हमारी नेक्स्ट वीडियोस आएंगी कि पहले भाव से क्या क्या देखते हैं, दूसरे भाव से क्या क्या देखते हैं। लेकिन आप ये समझिए कि पहले भाव को हम तन भाव बोलते हैं, तनु भाव बोलते हैं। तनु भाव का मतलब हुआ शरीर अपने आप, और दूसरे भाव को हम लोग धन भाव बोलते हैं, तो ये धन भाव हो गया सेकंड भाव। थर्ड भाव को हम लोग विक्रम भाव बोलते हैं। विक्रम मीन्स बल का भाव, करेज का भाव, ये थर्ड भाव होता है। तो इसको हम विक्रम का भाव बोलते हैं। तो ये करेज का भाव होता है, ये बल का भाव होता है, ये धन का भाव, ये करेज विक्रम भाव जो होता है ये विक्रम का भाव। चौथा भाव हमारा सुख भाव होता है या माता का भाव भी होता है, इसको हम बोलते हैं सुख भाव या माता का भाव, चौथे भाव को। तो चौथा भाव हमारा सुख भाव हुआ। इससे हमारी कुंडली में हमें सुख कैसे है, सुख मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो सब चीजें इससे देखी जाती है। पांचवा भाव जो होता है वो संतान का भाव होता है। तो हमारी संतान होगी, कितनी होगी, होगी या नहीं होगी, हमसे प्रेम करेगी या नहीं करेगी, ये सब चीजें हम इस पांचवें भाव से देखते हैं कुंडली के।
छठा भाव होता है कुंडली का, फिर आता है ये होता है रोग भाव। इसको रोग भाव का नाम दिया गया है। हालांकि इससे और भी चीजें देखते हैं, वो क्या क्या चीजें देखते हैं वो आगे नेक्स्ट वीडियोस में आएंगी, तो आप कंफ्यूज मत कीजिएगा। लेकिन ये इनका एक सिंगल वर्ड दिया हुआ है इन भावों के बारे में कि पहले भाव को तनु भाव बोलते हैं, दूसरे भाव को धन भाव बोलते हैं, तीसरे भाव को विक्रम भाव बोलते हैं, चौथे भाव को सुख भाव बोलते हैं, पांचवें भाव को संतान भाव बोलते हैं। हालांकि यहाँ हायर एजुकेशन भी यहीं से देखी जाती है पांचवें भाव से, तो वो खैर आगे आपका आएगा सारा, जो नेक्स्ट वीडियोस आपकी आएंगी उसमें जब हर भाव से क्या क्या देखते हैं डिटेल में, वो चीज इसके अंदर अपने आप कवर हो जाएगी। छठे भाव को रोग भाव बोलते हैं। सातवां भाव जो हमारा होता है वो दारा भाव यानी पत्नी का भाव होता है या पति का भाव होता है। स्त्री कुंडली है तो पति के लिए और पुरुष की कुंडली है तो पत्नी के लिए, यानी स्पाउस वाला भाव होता है। दारा मीन स्पाउस हो गया। आठवां भाव हमारा मृत्यु का भाव होता है, इसको हम मृत्यु भाव बोलते हैं। मृत्यु कारक कष्ट जितने भी होते हैं वो सारे आठवें भाव से देखे जाते हैं। नवा भाव हमारा होता है भाग्य भाव, इसको हम भाग्य भाव बोलते हैं। दसवां भाव हमारा होता है कर्म भाव, ये कर्म भाव कहलाता है। ग्यारहवां भाव हमारा होता है लाभ भाव और बारहवां होता है हमारा व्यय भाव। तो आपने देखा कि आपके कुंडली में टोटल ये बारह भाव होते हैं जो आपका तन, आपका धन, आपका बल, आपका सुख, आपकी संतान, आपका रोग, आपकी स्पाउस, आपकी मृत्यु, आपके कष्ट जो हैं वो सारे, आपका भाग्य, आपका कर्म, आपका लाभ और आपके व्यय, इन सब बातों के विषय में ये बारह भाव आपको बताते हैं। और शायद दुनिया की कोई ऐसी बात नहीं है, शायद क्या मैं गारंटी से कह सकता हूं कि ऐसी कोई भी बात नहीं है जिस बात का जवाब इन बारह भावों से ना दिया जा सके। इन बारह भावों में सभी चीजों का राज छिपा हुआ है। कोई भी क्वेश्चन आप कीजिए, कोई ना कोई भाव उसमें इन्वॉल्व होगा ही होगा। आपको यहाँ पे एक सिंगल सिंगल वर्ड दिखाई दे दे रहा है तो आप सोच रहे होंगे कि बारहवां भाव तो खाली व्यय का भाव है, और मुझे ये चीज देखनी है तो कहाँ से देखूं, ये चीज देखनी है तो कहाँ से देखूं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा अभी। उसके अंदर डिटेल भी इसके अंदर दी हुई है आगे, और फिर फर्दर डिटेल में कैसे जाना है वो भी मैं आपको थोड़ा सा उसका भी आपको बताऊंगा, जिससे कि आपको ये किसी भी भाव के बारे में, क्योंकि किसी भी कोई भी जब आपके पास जातक आता है और वो कुंडली दिखा के अपना क्वेश्चन पूछता है तो उसके लिए दो ही मेन चीजें हैं जो आपको मालूम होनी चाहिए कि जो प्रश्न उसने किया है वो किस भाव से संबंधित है नंबर वन, और किस ग्रह से संबंधित है नंबर दो। अगर आपने ये चीज दोनों पहचान ली तो उसके बाद आपको कुंडली देखने में कोई परेशानी नहीं होगी, कुंडली बहुत आराम से आप देख सकते हैं। तो ये कुंडली के बारह भाव हैं जिनको डिफरेंट डिफरेंट नाम दिया हुआ है, सिंगल सिंगल, वो मैंने आपको आज बताया। अब देखिए, ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे तीन नंबर लिखा हो, यहाँ पे चार नंबर लिखा हो, तो आप ये कंफ्यूज मत कीजिएगा कि ये तीन नंबर भाव है। भाव ये फर्स्ट ही है, ये मैंने लिखा हुआ है फर्स्ट यहाँ पे आप लोगों के लिए। ये आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ये लिखा हुआ नहीं मिलेगा कुंडली के अंदर। ये सिर्फ आपको मैंने सिखाने के पर्पज से लगाया है कि राशि यहाँ पे कोई भी हो, ये तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, छह नंबर, सात नंबर, राशि कोई भी हो, लेकिन भाव पहला यही होगा, भाव दूसरा यही होगा, भले राशि यहाँ पे चार नंबर हो। भाव तीसरा यही होगा, भले राशि यहाँ पे पांच नंबर हो। भाव दसवां यही होगा, भले ही राशि यहाँ पे बारह नंबर। तो कहने का मतलब यह है कि राशि से कंफ्यूज मत कीजिएगा कि आप राशि का नंबर समझ के सोच जाएं कि ये भाव का नंबर है, क्योंकि ये भाव के नंबर जो हैं वन टू थ्री फोर, जो रोमन वन टू थ्री फोर लिखे हुए हैं, ये कुंडली में नहीं दिए होते, कुंडली में सिर्फ राशि होती है। और पहले भाव में जो राशि होती है उसको लगन बोलते हैं। ये शायद मैंने आपको पीछे पढ़ाया होगा, नहीं पढ़ाया हो तो बता देता हूँ कि पहले भाव में जो राशि होती है उसको लगन बोला जाता है। ये लगन है पहले भाव की राशि, यानी ये जो पहला भाव हमारा है इसमें जो भी राशि होगी उसको हम लगन बोलेंगे। तो इंसान के बारे में दो ही चीज बड़ी फेमस होती है, इंसान का लगन और इंसान की राशि। अक्सर यही लोग पूछते हैं कि भाई तुम्हारी लगन क्या है तुम्हारा, या तुम्हारी राशि क्या है। तो लगन वो होता है जो कुंडली के पहले भाव में राशि लिखी होती है। पहले भाव में तीन नंबर राशि है तो तीन नंबर लगन हो गया। पहले भाव में किसी के आठ नंबर राशि है तो उसका लगन आठ नंबर हो गया। आठ नंबर मीन्स वृश्चिक राशि। राशि का मैंने पीछे आपको बताया है कि आठ नंबर वृश्चिक है, नौ नंबर धनु है, दस नंबर मीन है, वो सब चीज आपको बताई है पीछे। आपने कुंडली में देखा होगा जब मैंने आपको सबके स्वभाव पढ़ाए होंगे आपको, तो आपने अब तक याद कर लिया होगा। ना याद करा हो तो पुरानी वीडियो जरूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। इसके जो पहले की वीडियोज हैं, ऐसे बीच में से स्टार्ट करेंगे तो समझ नहीं आएगा। तो राशि कोई भी हो, भाव ये हमेशा पहला नंबर ही होगा। जो पहले भाव में राशि होती है वो आपका लगन कहलाती है। तो ये तीन नंबर जो है ये आपका लगन कहलाएगा। अब आपकी राशि कौन सी कहलाती है? लोग पूछते हैं कई बार कि भाई ये आपका लगन तो चलो तीन नंबर है, मिथुन लगन है आपकी कुंडली का, लेकिन आपकी राशि कौन सी है? तो राशि के लिए ध्यान रखना होता है कि चंद्रमा हमारा जिस राशि में हो, चंद्रमा ग्रह हमारा जिस राशि में हो, वो जो राशि नंबर है वो हमारी राशि होती है। चंद्रमा जिस नंबर राशि में है वो राशि नंबर हमारा, जैसे मान लीजिए किसी का चंद्रमा छह नंबर राशि में है, तो छह नंबर राशि कौन सी होती है? कन्या। तो हमारी राशि हुई कन्या। मान लो कि इसी जातक का जिसकी ये कुंडली है, जिसका लगन तीन नंबर है यानी मिथुन लगन है, इसका चंद्रमा मान लीजिए यहाँ बैठा हुआ है चौथे भाव में, ये फोर्थ फोर्थ भाव है हमारा। चौथे भाव में अगर चंद्रमा यहाँ होता तो हम कहते हैं तुम्हारा लगन तो तीन नंबर है, मिथुन है, लेकिन राशि तुम्हारी कन्या है, क्योंकि तुम्हारा चंद्रमा कन्या राशि में बैठा हुआ है। तो चंद्रमा जिस राशि में बैठता है वो तो इंसान की राशि होती है, और पहले भाव में जो राशि होती है वो इंसान का लगन होता है। इतना ध्यान रखना है। भाव आपके फिक्स होते हैं, पहला पहला ही रहेगा, दूसरा दूसरा रहेगा, तीसरा तीसरा रहेगा, एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग चलती है। और उसके अलावा राशि कोई भी हो सकती है, उससे आप कंफ्यूज मत कीजिएगा।
इसमें एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान देने वाली है कि आपसे अगर कोई पूछे, या जैसे मैं ही आपसे पूछूं कि आप दसवां भाव बताइए कौन सा है, तो आप क्या बताएंगे? आप दसवां भाव ये नहीं बताएंगे कि ये दसवां भाव है। दसवां भाव आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवां, छठा, सातवां, आठवां, नौवां और दसवां। दसवां भाव आपका यही भाव होगा। तो ये भाव आपको ध्यान रखने हैं। भाव आपके कांस्टेंट हैं, उनको मत हिलाइएगा, राशि से कंफ्यूज मत कीजिएगा। राशि कोई भी वहां पर हो, भाव आपके कांस्टेंट है। तो आज हम यहीं तक रखते हैं। आपको भावों के बारे में बताया मैंने, कुंडली के बारे में बताया, क्या क्या भाव हैं कुंडली में, कितने भाव होते हैं, कुंडली क्या होती है। उसके बाद मैं बताऊंगा हर भाव के कारक क्या क्या हैं, तो आपको और आइडिया बढ़ेगा नेक्स्ट वीडियो में। उससे फिर आपको और आइडिया लगा जाएगा। और फिर धीरे धीरे मैं आपको बताऊंगा हर भाव से हम लोग क्या क्या देखते हैं, पहले भाव से क्या देखते हैं, दूसरे से क्या देखते हैं, तीसरे से क्या देखते हैं। तो आशा करता हूँ इतना हिस्सा आपको समझ में आया होगा। छोटा छोटा करके मैं चला रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए, समझने में आसानी हो। ज्यादा बड़ी बड़ी वीडियो नहीं बना रहा हूँ। और इसके अलावा मैं यही कहना चाहूंगा कि हमारी अपनी क्लासेस चलती हैं, बैच स्टार्ट करने जा रहा हूँ मैं astrology का, एडवांस astrology का। जो लोग इंटरेस्टेड हों वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा कुंडली प्रैक्टिस की क्लास चलती है, जो इंटरेस्टेड हो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।